साहत बजे के बाद यहाँ लड़कियां के लिए नहीं निकल सकती, लेडिस नहीं जा सकती जब बोटे लेने होती हैं जबfera भील भी आते हैं बीज़िपी भी आते हैं कांगरेस भी आते हैं उसके बाद आज तक किसी ने आके नहीं देखा कि यहां पर रोड कैसे हैं वैसे करोना हो रहा है इतनी बीमारी यह ओर रही है इसमें की तो पूछो माति यहां पर इसमें की घूमते जह गूमते हैं यहां पर हमारे घर में चोरी होगी दो फॉन लिकल गे तो पूरा पट्वागायब हो गया त इस रूड से नमस्कार मैरिया और आप देख रहे हैं चलकुदिली जहां पर आब बारिशता मुह सम हो या फिर जलभराव की बात की जाती है आप लगातार चाहे पुराने का नाम बता दे जो की है Minto Bridge Railway Colony अभी इस को लोनी में आप उचे हैं जो Minto Bridge के एक दम ही इर्द गिर्द में पढ़ती है तो यहाँ पर जो स्थाने लोगों से जड़ूई समस्या हैं वो आप तक यहाँ पर रहने वाले अस्थाने लोगों से ही पूछ कर बताएंगे क्या नम है मापको? परमजीत कौर. परमजीत जी बताएं कितना साल है शुड़ा रही हैं? हमें यहां कम से कम हो गए है, 40 साल रहते हैं कलोनियों में. सबसे बड़ी समस्य कहा है, इस रोड को ही लेकर हैं? इस रोड को लेकर हैं क्योंकि रेल में मैं एंट्री करने के लिए पानी हो जाता बरसात में, सात बजे के बाद यहां लड़की आंकेली नहीं निकल सकती, लेडिस नहीं जा सकती, यहां पर बिल्कुल ना कोई लाइट है, ना कोई रोड बना हुआ है, और चोरी करते हैं, लाइनों की करते हैं, जो सवारी उतरती हैं, ट्रेनों से उनकी चो करते हैं, यहां से जीता हुआ है, उसको हमने कितनी बार वीडियो डाली है, कितनी बार हमने उनको फोन करें, हमारी कोई सनवाई नहीं होई है, अच्छा, आप लोग अंदर कैसे आते हैं, जब इतना सुनसान रहता है, जब डर के मारे आते हैं, क्या कर सकते हैं, वालों की जार चेजलाओ तो वो चीनने कर लगता है, कि चोड चीन लेंगे, और नहीं जलाओ तो फिर गलत तरीके से लोग यूज करने कर लगता है, क्योंकि रिक्सेवाले हैं, और डेडी यहां पर कबाड़ी वालों की दुकान रगगी, तो हम लोग तो डर लगता है, फिर निकल सामने केजी वाल का स्कूल है, माता सुंदरी स्कूल है, हमारे तो बच्चे बढ़ते हैं, हम लड़कियों को क्यला नहीं है, सारा वी एपी एरिया है, लेकिन यहां पर बिल्कुल भी सुनवाई नहीं है, हम ठक चुके हैं, परिशान हो चुके हैं, आप यह लगा लो कि यह कोई बच्चों की शादी करने के लिए आगे बढ़ घर है, अजय कब से हो रहा है, यह तो बहुत दिन से हो रहा है, वाड़ी है, जब से यह जुगी गई यहां से, जब से रहा है, तुम जंगल में रहे तो, इस रास्ते देखो, ना चलने, कोई रिस्तेदर को भूला नही पूरी जितनी भी बड़ी रोड है यहां पर एक भी लाइट ने लगे लेगे दरवजे पर इतना पानी लगा लाता है ते अंदर रूम में पानी घुच जाता है पूऱा है यहां कोई वर कोई काम नहीं होगा ऐसे जवाब देते हैं तो क्या करे बता किसे बोले इतने पैसे नहीं से आरlast है आज से रह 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 रहां दो इतना पर ग्राणी भऱः रहता है पानी तालीस साल से रह रहे हुँ पर आप तीन चार साल से अब यहां जब से मोधी का दफ्तर बना जब से यहां गंदेगी हुई वो डा जैसे बारिस आती है तो पायप डाल देते खटरो में आर पानी इदर आ जाता हुई देखो तो मैं इतने मोटे मोटे पाय पैप लगा घर से इसे ओना आपे चिखना चुकना पाणी नालों गटरो का पाणी आ जाता लेटन का अच्छा तो आपने एमिली को या पाश्वत को क्या कहेंगे हैं हम तो यहीं कहेंगे जी हमारी सुनवाई हो आके खुद देखें नहीं यहां पर कि कैसे रहती हैं यहां की रेलवे की जो पब्लीक है वो अंदर एंट्रे सी नहीं है रेलवे वालों के लिए त हाँ जी हाँ पर बहुत कीचरों साप निकलते हैं रात में कितना अंधर रहते हैं बहुत जाड़ा कुछ कोई भी नहीं आते हैं यहां पर हमारे घर में चोरी होगी दो फॉन लिकल तो पूरा पट्टू अगायब हो गया था हमारा रात के समय पूलिस में आप लोग कंप्ल होगे तीन गाड़ी होगे एक स्कुटी चोड़ी हो गई सो नंबर पर फोन करा आप मेरे मोबाइल पर देख लीजे मैं डेट भी बता दूंगी आपको लेकिन यहां पर कोई पुलिस वाले नहीं आई सो नंबर पर फोन करने के बार नहीं आए कोई सीवर निए कोई कुछ निए प्रण से निए पानी लेडीस का निगलना अलग मुश्किली हो जाता है बच्चват वो ग कब आगे से बहुत अच्छा है लेकिन बैक साइड देखो ना कभी आके अंदर इतनी बड़ी सोसाइटी कलोनी रहती है रेलवे की लेकिन कोई सुविधा नहीं है दोनों एंटरेंस इतने खराब है मतलब हम बोलते हैं ना कुनोट प्लेस में रहते हैं लेकिन प्राइबेट वाल अगर लेकर आओ भी किसी तरीके से सिधा कहते हैं मैडम आप कहां रहती है इतनी कट है इतना पानी भारा कोई गटर तो नहीं है बीच में क्योंकि गटर में गाड़िया चली जा रही है सिधा निकाल लीजिए अब क्या करें मजबूरी है चार तरफ लाइट ही नहीं है वह सिधा यहां पर और इपि चार ले कर taken रहे हैं तो सबीसे लोगों के बीच में पर कुछक जगए यह यह तो सरकारी एंड़ी। मैंने यहां के बारे में फेस्बुक वगारा पर सब जगे डाला हुआ है लेकिन इस तरह की कोई सुनवाई नहीं होती है रात के टाइम इतना नहीरा होता है यह पूरा रोड कोई ध्यान ही नहीं देता बिल्कुल भी यहां इतनी लूट खसगोड यहां से रात में निकलना द पताना चाहता हूं कि उनको हम कई बार रिमाइंडर दे चुके हैं लेकिन उनके पार उन्होंने इसका कोई भी अभी तक समाधा ने निकाला है लोग बाग यहां जब गुस्ते ना गुस्तने के बाद उन्हें लगता है यह कहां रह रहे हैं क्योंकि अंदर चाया आप कितन और कई बार बोल चुके लेकिन कुछ उस पर अभी तक कारवाई नहीं कितना टाइम हो गया आपको शिगार डाले लगवग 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 हम तीन साल से हम लगातार जो शोईगवाल या अलेक मौहमत से हम लगातार कॉंटर पर ट्वीटर पर और उसके बाद जबकि य लेडी वो नोने तो अपने अंदर का हिसाब करें लेकिन यह जो कुछ हिस्सा है जो लगवात 400 मिटर के करीब होगा इसका पूरा रहस्ता बिगड़ी है क्योंकि यह पीड़ी केंटर में है और पीड़ी बिल्कुल दियान नहीं अच्छा इस पूरी रोड पर जितनी लंब या फिर कुछ आसा दिखाई नहीं दे रहा होगा आपको आप देख सकते हैं कि टीन टपल लगा हुआ है साइड में रोड के एकदम ही और हलाकि रोड आप देखे सकते हैं कितना ज़्यादा कच्छा है कूड़े की बात करें या फिर साथ में यहां के सुनसान रास्ते की ब परिशानिया है बलकि इस्थाने जो लोग यहां पर रहते हैं लगतार वो इनी रास्तों से होकर गुजड़ते हैं लेकिन यहां पर कोई भी सुधार देखने को नहीं मिलता हलाकि साफसफाई की बात करें या फिरोड की निर्मार का बात करें किसी भी तेरे की कोई भी जो हैं यहां पर बनी हुई है अलाकि सवाल यह है क्योंकि अभी जहां तक आपने देखा कि काफी अंधरूनी कोलोनिया जो होती है उनको दिखाया जाता है लेकिन यह एक ऐसी कोलोनी है जो में सीपी में आती है सीपी में पढ़ते हैं तो इस पूरी ग्राउंट जीरो कि में सीपी में आती है सीपी में सीपी में आता है,egज आता है दूरी विद एक आता है।